सर 8th class से लेकर 12th class के बीच में हमने concept पुड़ा है कि जो resistance होता है अगर वो series में connected है तो उसका formula होता है R equivalent के लिए equal to लगाते हैं जितने भी resistance होते हैं उनको add कर देते हैं वोही अगर same parallel में लगे होते हैं same value के resistance सो उसका equivalent circuit का resistance निगालने के लिए हम क्या करते हैं 1 upon r is equal to जितने भी resistance लगे होते हैं उनको upon में यूज करते हैं यह तो हमारे basic formula होते हैं बट यहाँ पर problem आती है अगर मैं same value के resistance को theoretical solve बरूँ और उसको practically solve करूँ तो वहाँ तो काफी difference आ जाता है अगर मैं same value के resistance को parallelly solve करता हूँ तो उसका answer same आएगा जितना मेरा mathematical answer आएगा उससे similar 0.5 के difference के साथ आएगा बट अगर मैं series में उसी resistance को solve बरूँ तो वहाँ पर मेरा 7-8 ohms का अंतर आएगा क्यों आएगा यही आज में बताने वाला हूं इस वीडियो में तो वीडियो कभी तेक लाइक नहीं किया तो लाइक कर जीए अगर चानल को बीते subscribe नहीं है तो subscribe करके वीडियो में आगे बढ़िए तो आप देख सकते हैं मेरे पास यहां पर कुछ इस्ट्रोंट्स हैं जिनके वाज़े से मैं आपको यह formula प्रूब करके दिखाऊंगा सबसे पहले हम जो formula पढ़ते हैं वह पढ़ते हैं सिरीज कंसेप्ट के लिए सिरीज कंसेप्ट के लिए हम जिस our equivalent निकालते हैं वह पढ लल के लिए हम पढ़ते हैं formula 1 upon r q is equal to 1 upon r1 plus 1 upon r2 यहां पर मेरा r जो है वो resistance है मैं माल रहा हूं मेरे दो resistance हैं यह bulb है मेरे इनको कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा वही मेरे resistance हैं मैं इनको सिरीज और पहले मैं connect करूंगा उसके बाद इनका result मैं अपने solution से match करूंगा सब सबसे पहले मैं सारी चीज़े मेजर कर लेता हूं कि मेरे पास क्या क्या चीज़े हैं तो मेरे पास जो supply है वह मेरे पास है 5.10 वोल्ट की और मेरे पास दो जो बल्ब हैं इसका मैं resistance की बात करूं तो इस बल्ब का मेरे resistance है वह 11.86 ohms है यानि कि green wire को मैं मान ले रहा हूं एक green wire वाले बल्ब का Cal resistance है मेरा 11.86 ohms और मेरा दूसरा वाला red wire वाला है तो इसको मैं मान सकता हूं red wire वाले का और जो resistance है वहो मेरा 11.33 ohms मेरे पास बल मिल गया, voltage supply मिल गई, मेरे पास जो resistance है वो मुझे मिल गया, मेरे पास formula है, पहले मैं इन दोनों resistance को parallelly connect करता हूँ, तो यह मैंने एक terminal माल लिया A, यहां से मैं एक resistance को connect करता हूँ, यहां से मैं दूसरे resistance को connect करता हूँ, फिर यह मैं terminal A माल लिता हूँ, और यह terminal B, मेरा पहला रेजिस्टन्स जो है 11.86 Ohms है यह मैंने मान लिया R1 और यह मैंने मान लिया R2 दूसरा 11.33 तो अब मैंगर R-Equivalent अपने फॉर्मुले यानि इस वाले फॉर्मुले से निकालूंगा तो कैसा आएगा मेरा R-Equivalent is equal to value क्या आएगी 1 upon R1 R2 की value मैं रखूंगा 11.86 प्लस 1 upon 11.33 अब इसको मैं solve करके answer निकालता हूँ तो यहाँ पर जो मेरी resistance की value आई वो आई मेरी R-Equivalent यहाँ रेजिस्टन्स की value आई 5.794 Ohms यह मेरी R-Resistive value कि जब मैंने इसको parallelly connect किया अब मैं इसको practically solve करता हूँ तो यह मेरी 5.10 volts की DC supply है और यह मेरे पास दोनों अपने resistance है अब इनको पहले पैरली connect कर रहता हूँ यह मेरा बल्ब गलो हो चुका है और बल्ब गलो होने के साथ साथ जो मेरा current आई वो मैंने एम्प्स पर लगा रखा है तो यहां पर मेरे बाद जो current आई 0.83 या फिर 8283 में मान ले रहा हूँ overall तो जो मेरी current आई वो आई 0.83 ampere तो यहां पर जो मेरी current आई वो आई 0.83 ampere यहां मेरी current इतनी आई अब मैं इससे resistance को निकालता हूँ यह तो मेरा मैंने formula से निकाला था अब मैं इस current और मेरे पास voltage है 5.10 volts अब मैं इससे जो है अपना our equivalent निकालता हूँ तो our equivalent के लिए मुझे निकाल रखना होगा 5.10 upon current 0.83 मुझे अगर इसका resistance निकालना हो तो मैं अपने calculator में इसकी value को put करता हूँ और divide करते तो अपनी current से तो मेरी current आई 0.83 amps तो मेरा जो resistance आया 6.1 यानि कि similar आ गया इसके बहुत ज़्यादा करीब आ गया थोड़ा बहुत variation चलता है resistance अगरा में क्योंकि कुछ heat का problem हो सकता है या मेरे wire का कुछ resistance हो इसकी वज़े से problem आ रहे है लेकिन इतना ज़्यादा resistance variation तो almost चल जाता है अब हम जो करने वाले हैं इसी इन्ही रेजिस्टन्स को हम series में connect करेंगे तो यह मैंने माल लिया resistance 1 यह मैंने माल लिया resistance 2 यह मेरा R1 यह मेरा R2 यह मेरे terminal A और यह terminal B अब मैं यहां पर अपने resistance की value put कर लेता हूं 11.86 मेरा पहला resistance था दूसरा था 11.33 ohms यह आगया मेरा resistance अब अगर मुझे इसको formula से solve करना था formula से solve करने में मेरे को आपको भी पत्दा होगा कि बहुत simple दरीका से इसको solve करते हैं यहां पर मैं दोनों resistance की value रखूंगा R1 प्लस R2 R1 R2 रखूंगा तो मैं यहां पर value रखू 0.86 प्लस 11.33 तो अगर मेरी value जो आएगी 23.19 ohms यह मेरा answer आया इसको series में solve करने के बाद अब मैं इसको practically form में देखता हूँ अब मेरा जो answer है वह बहुत ज़्यादा कम जोर आने वाला है यह आप कह सकते गलत आने वाला है इस तरीके से तो यह मेरे वही दोनों बल्प जिनका resistance मैंने बता रख है यह है यह दोनों का resistance और यह दोनों मेरे बल्प इनको मैं back-to-back क्यानी series में connect कर दे रहा हूँ तो यह मैंने back-to-back इनको कर दिया connect हमें इससे 5.10 को पॉल्टेश कर दे रहा हूँ उसके बाद में इसकी current को मेज़र करेंगा अब जो मेरा current आई वह आई 0.33 या फिर 0.34 एम्स आई current ठीक तो यह मेरा series में connect है आप दे सकते हैं बल्प बहुत slightly glow हो रहा है बहुत जद़ा lightly glow हो रहा है बट बल्प glow हो रहा है आप ध्यान से देखें तो आपको बल्प glow होता हुआ दिखेगा series में इसलिए बहुत slow जल दा है तो जो मेरी current आई इस case में वह current है 0.34 एम्पियर और मेरे जो वोल्टेज था मेरे पास 5.10 वोल्ट का था अब मैं इससे मैं जो answer आई इसको match कराने कुश्य करता हूँ कि जब मैंने इनको practically solve किया यह मेरा practical form था तो इससे मैं अब इसकी अगर जो मैं resistance की निकालने इक बात करूँ तो जो मैं resistance निकालूंगा वो मेरा और की वैलेंट होगा वी यार के यानि कि मेरे जो वोल्टेज है 5.10 वोल्ट से और जो मेरी current है 0.34 एम्प से तो इसको मैं अगर solve करूँ तो जो मैंने practically solve किया जो मेरा voltage था वो 5.10 था और इसको मैं ड resistance है 15 ohm आया अब आप देख सकते हैं कितना ज्यादा difference आ रहा है यहां पर मेरा 15 ohm आ रहा है अंसर और यहां पर देख सकते हैं मेरा 23 ohm आ तो यह मेरा theoretical solution था और यह मेरा practical solution था कैसे इतना दे वैरियेशन आ रहा है मैं यही चीज़ आपको समझाने वर लाओ कि यह वैरिशन क आ तो प्रैक्टिकल में आपने देखा कि जो मेरे बास बंट तो मैने पृटिकुलर लोग के साथ उसका मेजर किया था लेकिन उसको मैंने जब पैल रोल थे उसकी पावर कर से वहां पर ब्लके वहां पर उसकी बिस्तान सर्थ्ट से बहुत सारा दीफरेंडा रहा था था क् मेरे को उतनी ही brightness पर उन बल्ब को ग्लो कराना पड़ेगा जब उतनी brightness पर में ग्लो कराऊंगा तब जाके मेरा जो resistance है वो almost similar आएगा इस difference को आपको जरूर याद रखना है तब जाके आपको कोई practical इस तरह का solve करना है तो आज के वीडियो पे इतना है था वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक कर दीजिए